vvmeducation में बच्चों स्वागत है। आज हम लोग चक्रवात और प्रतिचक्रवात में अंतर स्पष्ट करेंगे। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसी के बारे में आज हम लोग जानेंगे। देखिए, मैंने ये जो बहुत ही सरल अंतर लिया है, तो याद करने में आप लोगों को कोई असुविधा नहीं होगी। तो यहाँ पे देखिए, मैंने जो रखा है बहुत ही साधारण तरीके से आप लोग के समक्ष रखूंगा भी। देखिए यहाँ पे जो है ये देख सकते हैं चक्रवात और प्रतिचक्रवात। चक्रवात प्रतिचक्रवात में क्या क्या अंतर है। पहला तो देखिए ये क्या होता है, देख सकते हैं ये है कि यह एक कम दबाव का क्षेत्र होता है। इसमें क्या होता है, कम दबाव का क्षेत्र होता है। यह एक उच्च दबाव का क्षेत्र होता है, मतलब ये क्या होता है, कम दबाव के क्षेत्र में होता है, यह उच्च दबाव के क्षेत्र में होता है। अगर दूसरा वाला का बात करें तो ये देखिए दूसरा नंबर, हवा अंदर की ओर और घड़ी के विपरीत की दिशा में। आप लोगों को पता है कि हवा के अंदर की ओर घड़ी के विपरीत की दिशा में बहती है। ये क्या होता है, हवा, देखिए ये हवा, हवा अंदर की ओर और घड़ी के विपरीत दिशा में चलती है। मतलब घड़ी, घड़ी किस दिशा में चलती है आप लोगों को पता है। मान लीजिए ये घड़ी है, ऐसे मान लेते हैं, तो ये घड़ी का सुई इस तरफ चलता है ना, इस तरफ से ऐसे चलता है, लेकिन ये चक्रवात क्या होता है, ऐसे घूमता है, ऐसे करके इधर से, हाँ इधर से विपरीत दिशा में चलती है। और देखिए हवा, हवा बाहर की ओर, मतलब कि इसमें देखिए हवा क्या होता है, बाहर की ओर और घड़ी की दिशा में, ये हवा बाहर इधर, ये बीच से लेके क्या, ये समझ लीजिए ये मिडिल पॉइंट है, मान सकते हैं आप, ये मिडिल है, तो यहां से ये बाहर निकलेगा, ये क्या निकलेगा, बाहर की ओर जाएगा, ये बाहर, ये समझ रहे ना, ये बाहर की ओर जाएगा घड़ी की दिशा में। और ये घड़ी का जैसे ऐसे इधर ऐसे ऐसे घड़ी होता है ना, मान लीजिए ये घड़ी है, तो इसमें क्या होगा, यहाँ ये सुई है तो ये इधर की ओर चलेगा, इसे इधर इधर ऐसे ऐसे चलेगा। चलिए तो ये समझ गए। अब अगला, अगला में चलते हैं, अगला अंतर में इसमें देखिए क्या है, यह आमतौर पर वर्षा, तूफान और बादल लाता है। ये तो ये जी आप लोग समझ ही सकते हैं, ये क्या लाता है, आमतौर पर वर्षा, इसके आने पर वर्षा, तूफान और बादल आता है, लाती है। यह सामान्यतः शुष्क और साफ आसमान लाता है। यह क्या है, शुष्क, इसमें जलवाष्प होती नहीं है, तो इसलिए क्या होता है, साफ आसमान लाता है। गर्म हवा के ऊपर उठने और कम दबाव के कारण होता है। ये क्या होता है, गर्म हवा के ऊपर उठने और कम दबाव हो जाता है, इसीलिए। ये उल्टा है, इसमें क्या है देखिए, ठंडा हवा, हवा के नीचे बैठने, हवा क्या होगा, नीचे बैठेगा, इसमें नीचे बैठने और उच्च दबाव होने के कारण होता है। तो देखिए ये सामान्य अंतर है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए आमतौर पर समुद्रीय क्षेत्र और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में बनते हैं। ये आमतौर पर क्या होता है? समुद्रीय क्षेत्र और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में बनते हैं। आमतौर पर यह स्थलीय और ठंडे क्षेत्र में होते हैं। ये क्या होता है एक्चुअली गर्म क्षेत्र में और ये ठंडे क्षेत्र में बनते हैं। चक्रवात चक्रवात में हवा ऊपर उठती है। हवा क्या होता है चक्रवात में? ये मान लीजिए हवा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हवा है, ये हवा है, तो ये क्या होगा? ऊपर उठेगा। क्या होगा? ऊपर, ये ऊपर की ओर जाएगा, एकदम ऊपर की ओर लेके हवा को ऊपर की ओर चलेगा। इसे ऐसे हवा चलता है ना, इसे ये ऊपर की ओर चलेगा। लेकिन ये चलता कैसे हवा? इसे करीब में देखेंगे, करीब के विपरीत दिशा में ये चलता है। और ये क्या प्रति चक्रवात में हवा नीचे गिरने लगता है। ये क्या होता है? ऊपर नहीं जाकर के, हालांकि ये नीचे नीचे की ओर जाता है। क्या होता है? ये नीचे की ओर जाएगा ऐसे करके। तो इसमें यही अंतर है, ये मूल अंतर था। तो ये समक्ष आप लोग के समक्ष रखा। ये देखिए, ऐसे तो मैं एट क्लास के लिए बताया हूँ और, और भी ये आ सकता है, तो ये देख सकते हैं आप लोग, अंतर बहुत ही अच्छा है।